नमस्कार दोस्तों, मैं उदय राजपूत आपका अपने YouTube channel Uday Rajput maths में स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम basic Maths के कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ रहे थे। basic Maths की हमारी ये वीडियो नंबर फोर्थ है, यानी कि पार्ट फोर्थ है। इससे पहले हम तीन पार्ट में basic Maths के कुछ फंडामेंटल पढ़ चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उनको भी आप ज़रूर देख लें, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। तो देखिए, हम यहाँ पे जो और कॉन्सेप्ट है उनको इस वीडियो में जानते हैं। इसके बाद एक वीडियो और हम basic Maths की पढ़ेंगे, जिसमें कि हम अभी जितने भी बेसिक फंडामेंटल पढ़ते आए हैं उससे ही आगे हम उस वीडियो में और पढ़ लेंगे। इसके बाद लगभग आपका जो बेसिक एकदम कमज़ोर छात्र हैं उनके लिए बेसिक बहुत अच्छे से हो जाएगा, है ना। इसके बाद हम चैप्टर वाइज मैथ स्टार्ट करने वाले हैं इसी चैनल पर। मैंने एक वीडियो अभी डाली भी हुई है जिसमें हम आर एस अग्रवाल बुक को किस तरीके से पढ़ेंगे। आपने यदि वो वीडियो नहीं देखी तो उसको आप एक बार देख लें तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हम किस तरीके से मैथ्स को यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, आ, तो हम इस क्लास को शुरू करते हैं। देखिए, यदि आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और आप वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए हम यहाँ पे इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए, ध्यान से समझिए, यदि आप वीडियो को अंत तक देखते हैं तो ही आपको कुछ बेनिफिट होगा। आप किसी भी वीडियो को देखते हैं, देखिए आपको सीरीज़ वाइज अच्छे से वीडियो मिलने वाली है, तो आप बिल्कुल ही बहुत अच्छे से घर पर बैठकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। देखिए, हमारे पास कोई डिजिटल बोर्ड नहीं है और इवन हम वाइट बोर्ड पर भी पढ़ाने का हमारे पास प्रॉपर सेटअप नहीं है, लेकिन इस तरीके से भी आपके लिए मैं बहुत अच्छे से यहाँ पे पढ़ाने की कोशिश करूँगा। बस आप अच्छे से पढ़ते रहें, ठीक है। बाकी देखिए, मैं आपके लिए नहीं दिख पा रहा हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन आपको यहाँ पर बिल्कुल बहुत अच्छे से समझ आएगा ना। जैसे कि आप एक ऑफलाइन कोचिंग में पढ़ते हैं, वहाँ आपको सब कुछ क्लियर समझ आता है, इसी प्रकार यहाँ भी आपको सब कुछ बहुत अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। और आपका कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। चलिए हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। चलिए, आज हमने थोड़े से कुछ ज़्यादा डिस्कस कर लिए, लेकिन कोई बात नहीं। चलिए basic Maths का आगे देखते हैं। पक्षांतर। पक्षांतर क्या होता है, आपने प्राइमरी स्कूल में पढ़ा होगा। देखिए, जो भी basic Maths मैं आपके लिए यहाँ पे बता रहा हूँ वो प्राइमरी मैथ्स होता है ना, जो प्राइमरी क्लास में हम इनको पढ़ते हैं, लेकिन आप भूल गए होंगे, इसलिए मैंने सोचा कि basic Maths की मैं कुछ वीडियोज़ यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। तो देखिए, पक्षांतर क्या होता है, किसी भी समीकरण के दो पक्ष होते हैं। कोई भी समीकरण लेते हैं उसके कितने दो पक्ष होते हैं, एक होता है बायां पक्ष और एक होता है दायां पक्ष। बायां पक्ष यानी कि एल एच एस यानी कि लेफ्ट हैंड साइड, दायां पक्ष यानी कि राइट हैंड साइड, यानी कि आपके जो लेफ्ट हैंड साइड का होता है उसे एल एच एस और राइट हैंड साइड का होता है उसे आर एच एस।
बात क्लियर है? लेफ्ट हैंड आपका जिस साइड होगा वो बायां पक्ष कहलाएगा और राइट हैंड जिस साइड होगा वो दायां पक्ष कहलाएगा। आगे देखिए, किसी भी संख्या या राशि को एक पक्ष से दूसरे पक्ष में ले जाना पक्षांतर कहलाता है। यानी कोई भी संख्या राशि को हम एक पक्ष से उठाएं दूसरे पक्ष की ओर ले जाएं, वो हमारा पक्षांतर कहलाता है। पक्षांतर करने पर उस संख्या राशि का चिन्ह पलट जाता है। यानी कि हम कोई भी संख्या का पक्षांतर करते हैं, उसको एक साइड से उठाते हैं और दूसरी साइड ले जाते हैं तो क्या होता है, उसका चिन्ह बदल जाता है। चिन्ह कैसे बदलते हैं, देखिए प्लस है मान के चलिए यहाँ पे आपका बायां पक्ष है ना, लेफ्ट साइड है, इसको उठा के यदि हम राइट साइड लाना चाहेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा। प्लस की संख्या इस साइड आएगी तो माइनस की, ठीक है, और इस साइड से संख्या आएगी माइनस की तो इस साइड आके प्लस हो जाएगी, उल्टा होगा। प्लस है तो इस साइड माइनस और इस साइड माइनस है तो उस साइड आके प्लस हो जाएगी। बात क्लियर है? इसी प्रकार माइनस है इस साइड तो उस साइड आके प्लस हो जाएगी और इस साइड प्लस है तो उस साइड आके माइनस हो जाएगी। इसी प्रकार से यहाँ पे इंटू है तो उस साइड आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। बात क्लियर है? और डिवाइड उस साइड लाएंगे तो इंटू, और इस साइड डिवाइड है तो उस साइड पहुंचाएंगे तो क्या हो जाएगा, इंटू हो जाएगा। देखिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तब और अच्छे से क्लियर होगा। अभी आपको इतना समझ में आ गया, ये बायां पक्ष है, ये दायां पक्ष है, ठीक है। बायां पक्ष से उस साइड संख्या उठाएंगे, प्लस की होगी तो उस साइड आगे काय की हो जाएगी, माइनस की हो जाएगी। इसी प्रकार यदि माइनस की है उस साइड ले जाएंगे तो प्लस की हो जाएगी। इस साइड गुणा है, इंटू है, उस साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाए होगा या भाग लग जाएगा, है ना, बात एक ही है। और इस साइड यदि भाग लग रहा है तो उस साइड जाके गुणा हो जाएगा, ठीक है। आगे हम एग्जाम्पल देखेंगे तब आपको इन चिन्हों के बारे में और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए इसी प्रकार से वर्ग है, वर्ग उस साइड या क्या हो जाता है, वर्गमूल। वर्ग क्या होता है, जैसे कोई भी संख्या x मान ली, इसकी पावर टू है, ये क्या है, वर्ग। उस साइड आएगी, इस साइड भी x ही है, तो यहाँ पे देखिए वर्ग है, इस साइड वर्गमूल, यानी कि यहाँ पे रूट लग जाएगा। बात क्लियर है। यदि घन है, घन यानी कि घात तीन है, तो उस साइड जाके घनमूल हो जाएगा, यानी कि इसकी करनी तीन हो जाएगी। बात क्लियर है। घन है तो उस साइड ले जाएंगे क्या हो जाएगा, घनमूल। और घनमूल है उल्टा, देखिए अब यहाँ पे घनमूल है तो इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, घन। जैसे कि यहाँ पे घनमूल है, है ना, उस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, घात हो जाएगा, घन हो जाएगा, घनमूल से घन, घन यानी कि घात तीन। इसी प्रकार से वर्गमूल, वर्गमूल यानी कि इसकी पावर करनी, देखिए करनी दो होता है ना, या दो, इसको हम जनरली नहीं लिखते हैं, तो उस साइड जाएगी तो क्या हो जाएगी, करनी दो हटेगी तो उस साइड स्क्वायर हो जाएगा, यानी वर्गमूल उस साइड वर्ग में बदल जाता है, घनमूल घन में बदल जाता है। ये बात क्लियर हो गई। यदि आपको इनको नोट करना हो तो आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और घर पर इनको थोड़ा सा एक बार अच्छे से देख लीजिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए यहाँ पे नीचे दिए गए प्रत्येक समीकरण में x का मान हमें ज्ञात करना है। यहाँ पे दो समीकरण है, इन दोनों में हमें क्या करना है, x का मान ज्ञात करना है। तो देखिए हम कैसे सॉल्व करते हैं इसको, ध्यान से देखिए। X का मान निकालना है तो देखिए पहले हम x x वाली संख्या एक साइड लाएंगे और जो संख्या संख्या उसको एक तरफ रखेंगे। तो देखिए x यहाँ पे है और x वाली संख्या यहाँ पे, तो इसको हम इस साइड ले आए। देखिए दायां पक्ष है इस साइड, ये क्या है, लेफ्ट हैंड साइड, और ये क्या है, राइट हैंड साइड। ये दायां पक्ष और ये बायां पक्ष। दायां पक्ष से इस साइड लाएंगे, यानी कि x को इस साइड लाएंगे तो यहाँ पे प्लस है, कोई साइन नहीं होता है, यानी प्लस। इस साइड आएगा क्या हो जाएगा, माइनस, यानी कि दो एक्स इस साइड आएगा तो माइनस का हो जाएगा। बात क्लियर है, हो गया माइनस का बराबर। अब देखिए जब इसको हम इस साइड लाए तो संख्या को उस साइड पहुंचाएंगे। यहाँ पे प्लस के सत्रह थे तो यहाँ पे देखिए माइनस के साथ अब इस साइड लाएंगे। देखिए बायां पक्ष से दायां पक्ष की ओर ले जा रहे हैं ना, तो माइनस है तो चिन्ह क्या बदल के क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अभी हमने वही देखा था एग्जाम्पल में। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, इसके नीचे कुछ नहीं यानी वन है, एलसीएम कितना आएगा, तीन आएगा, लघुत्तम समापवर्त है ना। इसका हम इस क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तीन दूनी छः एक्स, छः से दो माइनस हो जाएंगे, कितना बचेगा, चार एक्स बटे तीन। सत्रह और सात यहाँ पे प्लस हो रहे हैं तो प्लस कर दीजिए, कितना जाएगा, चौबीस। अब देखिए यहाँ पे भाग लग रहा है, चार एक्स में कितना, तीन का भाग लग रहा है, यहाँ पे भाग लग रहा है। यदि उस साइड ले जाए तो क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। अभी मैंने बताया था यहाँ पे भाग है तो उस साइड जाके क्या हो जाएगा, गुणा। इसी प्रकार यहाँ पे भाग लग रहा है तीन का, उस साइड क्या हो जाएगा, गुणा, यानी कि तीन से इस साइड आके गुणा हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे गुणा चार एक्स लिखा है, इसका मतलब क्या, चार इंटू एक्स, तो यानी कि हम चार यहाँ पे गुणा में है, इसको भाग में ले जाएं, उस साइड जाएगा तो किसमें आ जाएगा, भाग में। बात क्लियर है। अब कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल कर दें, चार से कैंसिल हो रहा है, चार पाँच बीस, चार छः चौबीस, छः इंटू तीन कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, छतिया अठारह, तो हमारा आंसर कितना आ गया, अठारह। इतनी बात क्लियर है, समझ में आ गया, बहुत ही बेसिक सी बात है ना। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन को देखिए और अच्छे से समझ आएगा। इसमें क्या कर रहे हैं, ये बायां पक्ष हो गया यानी कि एल एच एस और ये दायां पक्ष आर एच एस। हम एक्स एक्स को एक साइड, इसको उस साइड भी ले सकते हैं, हम इसको इस साइड भी किसी भी साइड ले जा सकते हैं ना। इसको हम इस साइड ले आते हैं, एक्स वाली संख्या एक तरफ, यहाँ पे प्लस की इस साइड आके किसकी माइनस हो गई, दायां पक्ष से बाएं पक्ष लाए माइनस की हो गई। अब संख्या जो संख्या है उसको उस साइड पहुंचा दें तो माइनस की तो उस साइड आके किसकी हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी, तो प्लस सात बटे आठ। अब देखिए यहाँ पे तीन और चार का एलसीएम ले लेंगे ना, तीन और चार का एलसीएम कैसे लेते हैं मैं पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ। सबसे छोटी संख्या से भाग देंगे दो से, तीन में नहीं जाएगा, तीन दो दूनी चार, फिर दो से जा रहा दो एकम दो, अब तीन से जाएगा तीन एकम तीन। अब जो हमारे गुणनखंड आए फैक्टर इनका मल्टीप्लाई कर लें तो दूनी चार, चार तीन बारह, तो एलसीएम कितना आएगा बारह। एलसीएम के यहाँ पे इंटू में लिखते हैं, यहाँ पे बारह लिखेंगे तो तीन से मौके की कैंसिल कर लीजिए ना, तीन चार बारह, चार इंटू दो, चार दूनी आठ एक्स माइनस चार से यहाँ पे बारह लिखेंगे, चार तिया बारह, तीन एक्स। बात समझ आई? हम एलसीएम के यहाँ पे लिखते नहीं, हम, हम मन में ही याद रख लेते हैं ना। जब संख्या एक जैसी होती है एलसीएम वही आता है, आठ आठ है तो आठ आठ। और यहाँ पे क्या हो रहा है, सिंपल जो भी हो रहा होगा उसको कर देंगे, यहाँ पे प्लस हो रहा है तो प्लस कर देंगे। अब देखिए आठ से तीन जाएंगे पाँच एक्स बटे बारह, और इक्कीस और सात कितने हो जाएंगे अट्ठाईस, नीचे आठ। अब देखिए बारह से भाग लग रहा है, यहाँ पे भाग लग रहा है, उस तरफ ले जाएंगे क्या हो जाएगा गुणा हो जाएगा, तो पाँच एक्स अट्ठाईस बटे आठ इंटू बारह गुणा हो गया। लेकिन हम पाँच को भी उस साइड ले जाना चाहें क्योंकि हमें तो एक्स का मान निकालना है, तो पाँच गुणा में है तो उस साइड जाएगा भाग लग जाएगा, उस साइड जाएगा भाग, यानी भाग कहाँ लगता है नीचे। अब कैंसिल करते हैं इसको, चार से चार दूनी आठ और चार सात अट्ठाईस, दो से कैंसिल करें बारह छः बार में छः सात बयालीस, और नीचे कितना बचा पाँच, तो एक्स का मान हमारा यहाँ से कितना निकला बयालीस बटे पाँच। बात क्लियर है, आपको समझ में आ गया होगा हम दायां पक्ष और बायां पक्ष में संख्याओं को किस तरीके से लाकर सॉल्व करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। चलिए अब यहाँ पे देखिए तिर्यक गुणा। तिर्यक गुणा हम किस तरीके से करते हैं। समीकरण के बाएं पक्ष यानी कि जो आपका लेफ्ट हैंड साइड है, है ना, उल्टा हाथ है, बाएं पक्ष के अंश यानी कि ऊपर वाली संख्या का दाहिने पक्ष यानी कि राइट साइड जो सीधा हाथ रहता है उस साइड के हर यानी नीचे से गुणा और बाएं पक्ष के हर का, देखिए मैं फिर से पढ़ता हूँ आपको अच्छे समझ आएगा, नहीं आएगा तो मैं यहाँ पे आपके लिए एग्जाम्पल से क्लियर कर दूंगा। समीकरण के बाएं पक्ष के अंश का दाहिने पक्ष के हर से गुणा और बाएं पक्ष के हर का दाहिने पक्ष के अंश से गुणा तिर्यक गुणा कहलाता है। ये तो एक जनरल सी सामान्य सी बात हो गई। I hope आपको बिल्कुल समझ नहीं आया होगा, मुझे समझ में आ गया कि लाइन आपको कुछ समझ नहीं आई होगी, लेकिन अब यहाँ से समझिए, वही बात है ना जो अभी बोला वही हम यहाँ पे समझा देंगे। तिर्यक गुणा क्या होता है, देखिए यहाँ पे हमारा क्या है बायां पक्ष, इस साइड क्या होता है बायां पक्ष यानी लेफ्ट हैंड साइड, इस साइड दायां पक्ष राइट हैंड साइड, यानी कि बायां पक्ष का जो अंश है, अंश यानी ऊपर और हर यानी नीचे, तो अंश का इस साइड क्या है दाएं पक्ष के हर से गुणा करें, दाएं पक्ष के हर से गुणा, और बायां पक्ष के हर का दायां पक्ष के अंश से गुणा करें, यानी तिर्यक गुणा, इसका इसमें और इसका इसमें, तो ये हमारा तिर्यक गुणा कहलाता है। यानी ए इंटू डी और बी इंटू सी, ये क्या कहलाएगा हमारा, तिर्यक गुणा कहलाता है। बस समझ आई। जैसे कि आपके सामने संख्या लिखी है दो बटे तीन, पाँच बटे सात, इनका तिर्यक गुणा कैसे करेंगे, सात का दो में करेंगे, सात दूनी चौदह, बराबर लगाएंगे बीच में, तीन का ऊपर करेंगे, तीन पाँच पंद्रह। बात क्लियर है। इस प्रकार से हम तिर्यक गुणा कर लेते हैं। आगे देखिए, अब नीचे दिए गए समीकरण में x का मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए इसमें हमें x का मान निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, तिर्यक गुणा करना है। जब भी इस तरह से सवाल आए तो उसको हमें तिर्यक गुणा करना है, यानी पाँच का ऊपर करेंगे और दो का नीचे करेंगे। डायरेक्ट ही कर दें, पाँच को ऊपर करिए, पाँच दूनी दस एक्स प्लस पाँच तिया पंद्रह बराबर, अब देखिए दो का नीचे करेंगे कितना आएगा, दो एक्स और नौ में करेंगे नौ दूनी अठारह। अब देखिए पहले जैसा बन गया, एक्स एक्स को एक साइड, दो एक्स इस साइड लाएंगे, प्लस के यहाँ पे आके माइनस के हो जाएंगे ना, माइनस के, तो दस से, चलिए मैं इसको अभी पूरा लिख देता हूँ ना, दस से दो माइनस हो जाएंगे और यहाँ पे अठारह है, संख्या उस साइड आएगी तो माइनस की हो जाएगी। दस से दो जाएंगे तो आठ एक्स, अठारह से पंद्रह माइनस कर दीजिए तीन, एक्स का मान निकालना है, आठ गुणा में है तो उस साइड जाके किसमें आ जाएगा, भाग में, तो आंसर कितना आएगा हमारा तीन बटे आठ। समझ में आ गया। अब इसको देखिए तिर्यक गुणा करना है, चार का ऊपर और माइनस पाँच का नीचे, चार का ऊपर करें, चार दूनी आठ एक्स माइनस चार तीन बारह, बीच में लगाएंगे बराबर, यहाँ पे माइनस पाँच का गुणा होगा, माइनस पाँच इंटू चार, तो क्या आएगा माइनस पाँच चार बीस, माइनस का माइनस में गुणा तो प्लस पाँच का एक्स में कर दीजिए, कितना आ जाएगा पाँच एक्स, एक्स एक्स को एक साइड, पाँच एक्स इस साइड आएगा आठ एक्स, और आठ से यहाँ पे माइनस हो जाए कितना आ जाएगा तीन एक्स, और माइनस के बारह उस साइड आएंगे तो प्लस के बारह, तो माइनस के बीस और प्लस के बारह, तो देखिए यहाँ पे घट जाएंगे ना, एक माइनस एक प्लस है तो घट जाएंगे। देखिए मैं इन चिन्हों के बारे में पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। तो घटेंगे कितना आएगा यहाँ पे आठ आएगा, किसका आएगा माइनस का आएगा, क्योंकि संख्या माइनस की बड़ी है। और यहाँ पे देखिए तीन गुणा में है, इसको नीचे लाएं तो क्या आ जाएगा भाग में, कट रहा है तो काट देंगे, नहीं तो हमारा आंसर हो जाएगा, नहीं कट रहा है तो आंसर कितना आ जाएगा माइनस आठ बटे तीन। ठीक है, आज की वीडियो में हम इतना ही देखते हैं, इससे आगे हम एक वीडियो और देखेंगे, यानी पार्ट फाइव में हम जितने भी बेसिक और रह गए उनको कवर करने की कोशिश करेंगे। इसके बाद सीधे हम आर एस अग्रवाल बुक को चैप्टर वाइज बहुत अच्छे से यहाँ पे पढ़ने वाले हैं।
तो प्लीज़ यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर मुझे मोटिवेट जरूर करें और इसे अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें जिनका की basic Maths बहुत कमज़ोर है। और इसके बाद जो आर एस अग्रवाल वाली मैंने बुक की वीडियो डाली है, हम किस तरीके से मैथ्स को पढ़ने वाले हैं, उसको भी आप जल्दी से जाकर देख लीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ उसे शेयर कर दीजिए ताकि हम यहाँ पे बहुत अच्छे से आर एस अग्रवाल मैथ्स को कंप्लीट सॉल्व कर पाएँ। देखिए यदि आप अच्छे से पढ़ेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पे जुड़ेंगे तो मैं मैथ्स को बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी पढ़ाने की कोशिश करूँगा और मुझे भी काफ़ी अच्छा लगेगा, है ना। देखिए यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मैथ्स मैं आपके लिए पढ़ा रहा हूँ, जो कि आपके लिए ऑफलाइन बैचेज में तीन से चार हज़ार फीस देकर भी इस तरीके से आपको कोई नहीं पढ़ाने वाला, बिल्कुल यहाँ पे। और पेड कोर्स भी आप चाहें तो इस तरीके से आपको पेड कोर्स में भी इतना सारा आपके लिए कोई नहीं पढ़ाएगा, है ना। बाकी आप खुद से ही समझदार हैं, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और आपकी जो भी क्वेश्चन डाउट हो तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में पूछ लीजिए और टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप ठीक होंगे। Thank you.